पुर्व मुख्यमंत्री एवंवर्तमान विधायक शिवरासिय चोहान के विधान सवा शेत्र में मद्यान बोजन में हो रहा है भारी फर्जी वाड़ा भले इस आशन योजना चलाने का धिंडोरा पीट कर वावा ही लूटी पर जमीनी इस्तर पर खोकली साबित हो रही है प्रशाशन अंदेखी के चलते इसकूलू के मद्यान बोजन भारी पर जिवाड़ा हो रहा है जब इस योजना का ग्राउंड जीरो पर जायजा लिया गया तो देखने को मिला कि मीनू के अनुसार भोजन तयार नहीं किया जाता है ये पूरा मामला नसुला गंज शेत्र के एक दरजन से ज़्यादा इसकूलू में देखने को मिला मद्यान बोजन में अनेको प्रकार की अनिमित्ता पाई गई कहीं गुणवत्ता विहिन बोजन तो कहीं मीनू के अनुसार बोजन ही नहीं बनाया जाता से बात करने पर पता चला इसकूल में बच्चों को भर पेट तक खाना नहीं दिया जाता सिर्फ दो-दो पूरी देकर मना कर दिया जाता है पूश मिना की रिपोर्ट रसुला गंज आज की अवाज आलू की सब्जी है ना बस दोई चीज बनी और तो कुछ नहीं बना बस दोनों चीज बनी थी आज खीर भी बनना था तो आपको खीर नहीं खिलाई खीर नहीं बनाई तो आपने बोला नहीं अपने सरसेक सर आज खीर बननी थी खीर क्यों नहीं बनी पूछा नहीं पूछा नाम है आपका स्वाति पभाद है यहां भोजन कैसा मिलता है सर यहां का भोजन से जिर्दुखता है सर हम घर खाने के लिए जाते हैं घर खाने के यहां किते लोग बच्चे हैं जो भोजन नहीं करते हैं मतलब यहां का भोजन खराब मिलता है मत्यान भोजन इसलिए आप सब घर जाके भोजन करते हैं क्या नाम है तुम्हारा इसकुल का नाम बताओ अपने आज आपने क्या खाया भोजन में कीयर का फिर अलबी इस खिर कसी लगे खाने में कमजर थी कर खारप थी? आउप क्या थी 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 थोड़ी खतार थी-डी ठीटी लग को फिर कित्ती थी क्या तो कित्ती लाई अगर उसके canyon चार्व बोटते हैं उसके अधे हैं कि अगर रोटी होती तो कितनी देते हैं दो रोटी और दो रोटी बाद अगर आपने मंगा कि भी हमको रोटी और चाहिए तो फिर क्या बोलते हैं कि अ